आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशी फल विस्तित राशी फल जानते है नहीं उसे नहीं छूना है आज है सोमवाड यानि की 22 मई 2023 अगर आज के पंचांग की बात कहें तो आज है विक्रम संबत 2018 जेश्ट मास सुकल पक्ष की तृत्या देथी जो की रातरी के 10 बच कर 6 मेर तक रहने वाला है तो दुपान फिर चतुर अगर भी देथी जानते हैं तो डिस्कीप्सन में आज के धर्मशिख्षा पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहाँ जाकर आप आजका पंचांग बहुती विस्तहाय तरीके जान सकते हैं एक-एक मूर्तों में जान सकते हैं आज के संपून रासी फल के वीडियो में हम जानने वाले कुल 12 रासियों का आज का रासी फल, साथ हम जानने गे आज का सुब समय, असुब समय, दिसासूल, सुब खादे, रासी अनुसर क्या खादे बता सुब रहेगा, कौन सा रंग सुब रहेगा, और लगी नमर क्या रहन वाला रासी के अनुसर तो वीडियो में हमारा साथ अंतक बने रहे हैं ताकि आपको संपून रासीफल की जानकारी हो पाए रासीफल का वीडियो पसंद आए जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें कमेंट बाक्स में जहें माता दीजा जोब लिखें में तो आज के 12 आपको बताना आरम करूँ उससे पहलі आईये एक नजर आज के गरहो के स्थिति पर जालें क्योंकि गरहों के स्थिति पर ही पूरा का पूरा रासी फल निर्भर करता है आज गुरुबुध राहू सभी एक साथ मेश रासी में सोर्य व्रिष रासी में चंद्रमा सुक्र के विराजित हैं जिसके फलसुप आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है, आज आपको मान सम्मान मिलेगा, साथ ही आपको यस, किर्थी और लाव की प्राप्ते भी होगी, बुजर्गों और मित्रों के साथ आपका दिन आनन्द में बीटेगा, साथ ही पत्नी और आज आपके लिए नया काम करने के लिए भी अच्छा दिन है। से कष्ट भी हो सकता है, तो अपने स्वास्त का ध्यान जोड रखें, प्रेम समंद की बात के आज पति पत्नी के बीच प्रेम समंद अच्छा बना रहेगा, समंदों में मदूरता भी बनी रहेगी, अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं, यह आपके प्रेम समंद के लिए अच्छा भी रहेगा आज किन अंकुरित अनाज खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग आस्मानी रंग लकी नमबर पांच रहने वला हैं बात केंगे वरिस रासी की वरिस रासीम चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आप कोटकचारी के मामले से जितना दूर रहेगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा मन में किसी प्रकार की बेचैनी और चिंताएं रह सकती है वानी और व्यवहार में सयम रखना आवस्यक है आज आप किसी बात को लेकर भावुक हो सकते हैं आज किन खर्चे उपर अपने नियन्तन रखें आज आपके खर्चे बढ़ सकते हैं कुछ जातकों को लंबा सफ़ते करना पर सकता है जो काफी भाग दोर भड़ा भी रहेगा लेकिन साथ ही आपके लिए यह यात्रा फैदेमंद भी रह सकती है व्यापार औधन की बातके नोकरी और व्यापार से जुरे जातक अपने ओफिस या व्यापार से सम्मंदित लोगों से मिल जूल कर रहें समझ और धहरी सही काम करें साथ ही अपने कारे स्थाल पर साधनी बढ़ते हैं आज के इन जल्दबाजी में निवेस तो बिल्कुल भी ना करें अगर आपको कहीं निवेस कर ना हो तो सोच समझ कर ही करें अनभावी लोगों की सलाह से ही करें वरना आपको नुकसान यहां से हो सकता है विद्यार्थी की बात केट विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामाने रहने वाला है आज के दिन सोसल मीडिया में जदा समय ब्रवाद ना करें अपने पढ़ाई पढ़ी ध्यान दें स्वास्ते के बात केट आज के दिन आपके स्वास्ते में थोड़ा थोड़ा चराव आ सकता है स्वास्ते थोड़ा खराब भी रह सकता है तो अपने स्वास्ते का ध्यान जोग रखें प्रेम समन्द की बात केत आज का दिन आपके विवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहने वाला है जीवन साथी से सामंजस से बना रहेगा आपका आज के दिन बादाम खाएंगे तौ आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग लाल रंग लगी नमबर एक रहने वाले बात करने के मि friendship रासिकी मित्जु नासिम चन्दरमा परतमस्थान में आज वीराजित है जिसके फ्रस आज के लिए आपको कहीं से सुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है दोस्तों और प्रियेजनों के साथ आपको दिन काफी अच्छा बीतेगा किसी से कुछ उपहार की प्राप्ति हो सकती है लेकिन सचेत रहें आज नसीब अजनवियों से बलकि दोस्तों से भी साब्धान रहने की आपको जरूरत है बाहर गुमने की यूजना बन सकती है तथा स्वाधिष्ट भोजन करने का आउसर भी प्राप्त होगा आज किन आपके लिए कई तरह से फाइदे मन साबित हो सकता है क्योंकि ऐसा लगता है कई चीजें आपके पक्ष में भी जाएंगी और आपको हर काम में सपलता मिलने की संभावना बन रही है व्यापार और धन की बात करें तो जो जातक नोकरी करते हैं वे अपना कारी अच्छे तरीके से करें क्योंकि आज आपके बॉस की निजर आप पर ही है वेसे भी अपने कारी को इमानदारी पूर्वक ही करना चाहिए जो जातक व्यापार करते हैं जिन्हें निवेस करना है वे आज अच्छे से सोच समझ कर ही निवेस करें तब ही आपको आर्थिक लाब हो सकता है विद्यार्थि की बात करें, तो विद्यार्थियों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है, आज विद्यार्थियों के लिए सफलता मिलने की योग भी बन रहे हैं, तो महनत में किसी प्रकार के कोई कमी बिलकुल न रखें स्वास्त की बात के स्वास्त के द्रिष्टी से आज किन आपके लिए सामाने रहने वाला है मौसमी विवानिया किनी किनी जात्कों को परिशान कर सकती है तो साब्धान रहे प्रेम समंद की बात के तो आज के दिन आपके जीवन साथी को भाबनत्मक तोर पर बैक मेल करने से आपको बचना चाहिए इससे आपके रिस्ते खराब हो सकते हैं आपके और आपके जीवन साथी के बीज कोई अजनबी आज नोग जोंक का करन बन सकता है आज किन ब्राउन राइश यानी की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबंग लालनंग लकी नुमर नौ रहने वाला है बात कहिंगे करकरासी की करकरासी में चंदरमा 12 हुए इस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब अगर आज के दिन आप खुस्नमा बनाना चाहते हैं तो आपका मानसिक तनाव और जंजनों से बचकर रहना चाहिए कुछ दिनों से आपका व्यक्ति का जीवन ही आपके धियान का केंडरा है लेकिन आज आप सामाजिक कारियों पर जयाध्यान दे सकते हैं और जोरतमन्द व्यक्ति की मलत करने की कोशिश भी कर सकते हैं जहां तक मैं देख पा रहा हूँ आज आपके बिग्रे हुए कारिय बनेंगे आर्थी की योद्नों के कारण आपके कारीब परिसरानिया कम भी होगी परिवार में सांती और अनन्द का माहल बन सकता है व्यापार और धन की बात के नोकरी या वेबसाइज जो भी आप काम करते हैं उसमें आपके सहीयोगियों का सहीयोग आपको प्राप्त होगा जिससे कारी अस्थल पर माहल अच्छा बना रहेगा आज कई स्रोतों से धनलाब के योग भी बन रहे हैं विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों को आज करी महनत करने की आवेश सकता है जो जातक महनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ती भी जरूर होगी स्वास्त की बात करें स्वास्त के दिश्ट्री से आज के लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्त का ध्यान जोड़ रखें तले भुने और मसायदार खानों से दूर रहें प्रेम समन्त की बात के तो आज आपको अपने जीवन साथी के गुस्से का सामना करना पर सकता है विवाह योग जातकों के लिए आज के दिन उप्युक्त रहने वाला है आज के दूद्ध ये दूद्ध से बली वीच चीज़ें खाएंगे ता आपके लिए सुब रहेगा आपके कल्पना सकती और सीजन सकती वहर कर सामने आएंगे ऐसे में जोजातक साही तिलेखन और कला के छेतर से जूरे हुए है उनको अज सफलता प्राप्त हो सकती है आज कहीं आतरा पे आप जा सकते हैं अगर कोई पारिवारिक उल्जन है तो उसे सुलजाने का यह एक सकते हैं व्यापार अधन की बात कर वित्ति मामलों पर ध्यान देने की आवज सकता है आज कि निवेस काफी फायदय मंद विसावित हो सकते हैं लेकिन निवेस सो समझ कर ही करें आपको अपने भागीदारों यानि की पार्टनर्स के विडियोत का सामना भी करना पर सकता है विद्यार्थी की बात करें, साहित लेखन और कला के छेतर से जुरे हुए विद्यार्थियों के लिए, आज के दिन अच्छा रहने वाला है, सफलता मिलने की संभावना भी बन रही है, स्वास्त की बात करें, स्वास्त के दिश्टी से आज की नप के लिए ठीक ठाक रहेगा लेकिन आज आपको अपने संतान के स्वास्त की चिंता रह सकती है तो अपने संतान के स्वास्त का ध्यान ज़रुर रखें प्रेम समन्थ की बात करें तो प्रेम समन्थों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है आज आपको महसूस हो सकता है कि जीवन साथी के जीवन में आपके कितनी जरुरत है आज किन निम्पु अपने खाते पतात में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग औरेंज कलर लखी नमर रहने वाला छे बात करें कन्या अधासी की कन्यारासीम चंद्रमा दस्वे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज के दिन आपका मन उमंग से भरा रहेगा लेकिन आज आप थोड़े भावग भी हो सकते हैं किसी की बातें आपको ठेस पहुँचा सकती है तो ज़्यादा भावनाओं में ना बहें वरना आपके स्वाविमान को भी से ठेस पहुँच सकता है कुछ जात्कों के पैसे दूसरों पे खर्च हो सकते हैं जिससे घरीलो जीवन में कुछ तनाव का सामना आपको करना पर सकता है आपके जो भी प्रियेजन है वे आपके भरोसे और वादे की जोरत को अज महसूस करेंगे व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार धन की दिश्टी से जोय तक नोकरी कर रहे हैं उन्हें ऑफिस में अच्छा माहौल मिलेगा काम काज के स्तर में भी सुधार होगा व्यापार से समंदित आपको कहीं यात्रा प्याज जाना पड़ सकता है और यह आपके लिए लाबदाएक भी सिध्ध होगा तो यात्रा के मौके को हाथ से ना जाने दे इस मौके का फाइदा जरू उठा होए आपके व्यापार के लिए आज अच्छे संयोग भी बन रहे हैं विद्यार्थी की बात करें तो आज का समय मध्यम रहेगा मैनेद नत करें सफलता की प्राप्ति आपको होगी स्वास्ता की बात करें तो भोजन और निंद में और नियमित्ता रहेगी जिससे आपका स्वास्ति तो डग मुगा सकता है अगर इससे बच कर रहेंगे तो आपका स्वास्ति ठीक रहेगा प्रेम समन्त की बात करें तो प्रेम समन्त की दिश्टी से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाला है आपका प्यार और आपका जीवन साथ ही आपको कोई खूब सूरत सा उभाराज दे सकता है आज के दही खाएंगे ता आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाल रंग लकी नमर चार रहेगा बात केंगे अब तुलारासिकी तुलारासिम चंतरवा नौवे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपके काम के दिखता रहेगी जदा जूट बोलने से बचें इससे आपको कुछ नुकसान हो सकता है आज के दिन क्याग्या निवेस आपके लिए सुब रहेगा फिर भी निवेस सोच समझ कर ही करें आज आपके सुभाव में भावकता और कामकता के दिखता रहेगी आज आपके मन में किसी प्रकार का भय बना रहेगा मानसिक चंतूरन बना के रखें काम और घरवालों का दवाव आज आपको थोड़ा गुसेल बना सकता है आज के दिन यातरा मनुरंजन और लोगों से मिलना जुलना आपका होता रहेगा व्यापार अधन की बात के तो व्यापार में निवेश करने के योग बन रहे हैं अगर अच्छी योद्ना बनाएंगे तो आज आपके व्यापारिक पर्तिजन दी आपके सामने निर्वल साबित हो सकते हैं विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के इन उत्तम रहने वाला है विद्यार्थी अध्यान में अच्छा परदसन कर सकेंगे तो मेहनित में कमी बिल्कुल ना रखें स्वास्त की बात करें आज आपको पेट से समंधी दिक्कत का सामना करना पर सकता है आज अपने माता के स्वास्ते आपके बिगर सकते है तो अपने माता के स्वास्त पर आपको ध्यान देने की ज़रुरत है प्रेम समन्त की बात करें जीवन साथी से अच्छे समन बनाने की कोशिस करें उनके साथ आने वाई दिनों की योजनाय सेयर करें इससे आपके समन अच्छे बरेंगे आज के इंग अधरक अपने खाद बतात में सामिल करेंगे आप तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग रहने वाला है पीला रंग लकी नमर एक रहने वाला है बात करेंगे विश्ची करासी की विच्ची कराशिम चंदरमा आठमें स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज बेकार के सोच में अपना समय और उर्चा आपका बरबाद हो सकता है तो इसका द्यान रखें बल्कि अगर सही दिसा में समय लगाएंगे तो इसका फायता भी आपको मिलेगा भागीदारी वाले व्यविसायों में निवेस करने से आपको आज बचना चाहिए आज किसी प्रकार का जोखी मिलने से बिलकुल बचे हैं आज आपके लिए सफलता प्राप्त करने के दिन हैं कुछ जातकों के लिए आज की कई यात्रा और निवेस सफल रहेंगे आपके द्वारा किये के कारी से आपको यस और किर्थी की प्राप्ति भी होगी परिवार में सोहार्थपून वातावरन बना रहेगा नोकरी और कामधंदे की जगह सहयोगियों का सहयोग आपको मिलेगा खर्च में आपकी बढ़ोतरी होगी आज लोग आपकी वह परसंसा करेंगे जिसे आप लंबे समय से सुनना चाह रहे थे व्यापार और धन की बात करें तो आज आपका ना चाहते हुए भी फालतू का खर्च बढ़ेगा तो अपने बढ़ते हुए खर्च पर नियतन जोड़ रखें ये आपके व्यापार को प्रभावित कर सकते हैं विद्यार्थी की बात कर आज आपका मन जेंचल रह सकता है आज आपका मन परहाई में कम लगेगा फिर भी अपने मन को परहाई में लगावें सफलता इसी से मिलेगी स्वास्थ की बात कर त्मामली चोट और वाद वियाद से हानी हो सकती है आज आपके स्वास्थ में थोड़े उतार चरहों आ सकते हैं प्रेम समंध की बात कर प्रेम समंधों में थोड़े उतार चरहों आ सकते हैं जीवन साथ ही से हलकी नुग्जों के संभावना बन रही हैं, तो आपसी संभन्जस से बना के रखें, आज के दूद या दूद से बनी भी चीज़े खाएंगे ताप के लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब लंग लाल लंग, लखी नमबर रहेगा पांच, बात क जनों के साथ कही घुमने या स्सा में बिताने कमों का आपको मिल सकता है, आज आप जहां भी जाएंगे लोगों के भी सब के ध्यान का केंदर रहेंगे, व्यापार और धन की बात के आज के दिन आपके लिए कारवार के विश्तार और धन संगर करने की योग बन रहें, प् और सोसल मीडिया में अपना समय बरवाद ना करें, महनत करें, सफलता मिलेगी, स्वास्ता की बात करें आज आपका स्वास्ता अच्छा रहने वाला है, अपने जीवन साथी के स्वास्ता का ध्यान रखें, प्रेम समन की बात करें आज का दिन आपके प्रेम परसंगों के ल लगी नमर रहने वाला चार बात में मकर रासिकी मकर रासिम चंदरमा छठे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आपके उदार सुभाव का गलत फाइदा उठाया जा सकता हैं तो सचेत रहें आज आप काफी व्यागर और चिंतित भी रहेंगे आज आपके और अधिनस्त करमचारियों की सलाह आपके लिए लाबदाइक सिद्ध हो सकता है व्यापार और धन की बात करते हैं तो पहले उसके बारे में गहराई से जानने की कोशिस करें कोई भी कदम उठाने से पहले विश्य सगे की सलाह जोड़ लें तभी कहीं निवेस करें विद् समंधी बिमारियां आपको परेशान कर सकती हैं तो अपने स्वास्त का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंध की बात करें प्रेम समंधों के द्रिश्टी से आज किन आपके लिए अच्छा रहने वाला है जीवन साथी से सामन जस्य अपका बना रहेगा आज किन साबूत अना जीमेदारियों को समझने की आवेश सकता है अपने जीमेदारी का निर्वा अच्छे धंशे करने का प्रियास करें आज आपका मन परसंड न रहेगा लेकिन आलत से की अधिकता से कारीयों में थोरा विलंब भी हो सकता है लेकिन इसके बाबजूद आज कहीं आपके बहुत सक्रिय और लोगों से मेल जोल भड़ा रहेगा आज अपने उत्साह में कमी तो बिल्कुल भी ना ने दें उत्साह में कमी के कारण आज आपके कारी भी प्रभावित हो सकते हैं और इसका प्रभाव वेबसाइक छेतर में भी देखने को मिल सकता है ज्यादा लाव के लिए आपको अपने कारी प्रणानी में सुधार करने की आवज सकता है कुछ राजिक किये सहयोग मिलने के संभावना भी बन रही है संतान के साथ मत्भेद हो सकते हैं आज कोई भी महतपूर निर्णे सोच समझ करी लें किसी आध्यात्मी गुरू या ज्यानी पूरुस की सलाह सही लें व्यापार और धन की बात करें तो अगर आज के इन कोई नई व्यापारिक योजना बनाएंगे तो आने वाले समेम उसका लाब भी आपको मिलेगा आपके व्यापारिक प्रतिदंदी आज सांत भी रहेंगे विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज कर दिन सामाने रहने वाले मेहनत करें सफलता की प्राप्ति आपको होगी स्वास्त की बात करें आज आप ठाकान और अलस्य का अनभव करेंगे वेश्ट दिन चरिया होने के वाबजूद आपका स्वास्थ अच्छा बना रहेगा प्रेम समन्द की बात करें तो वाहित जातकों को ग्रहस्त सुख मिलेगा आज आपको अपने जीवन साथी से प्रेम और सम्मान की प्राप्ती भी होगी आज की ब्राउन राइस यान की पका चावल खाएंगे तो आपके लिए सुख रहेगा आपके लिए आज का सुख रंग फाल सही रंग लकी नम्मर रहेगा 9 बात कोंगे मीन डासी की मीन डासी मचंदरमा चोथे स्थान में विराजित हैं जिसके प्रसूब आज आपके घर तथा कार्य स्थाल पर बहतर वाताब्रण रहने से आपको काफी परसनता होगी मित्रों या परिवार के सज्थियों के साथ मोझ मस्ती भरी यात्र आपको सुकून दे सकती हैं आपके किसी प्रिये व्यक्ति के साथ कुछ मतभेद वहर कर सामने आ सकते हैं साथ ही लोग आपको अज समझ नहीं पाएंगे अगर आप किसी बात का सीधा जवाब नहीं देंगे तो आपके सहयोगी भी आपसे नाराज हो सकते हैं नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज किन अच्छा रहने वाले उच्छ पतादिकारी आपके कारी की सराहना कर सकते हैं सरकारी कारी उस आपको सफलता मिलेगी अपनों से मनमूटाओ होने की संभावना बन रही है तो उनसे अच्छे समन बना के रखें बात करेंगे व्यापार और धनकी तो आज रोजगार प्राप्ति के प्रियाज सफल रहेंगे नोकरी करने वालों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है व्यापारी वर्ग आज थोरा समल कर रहें विद्यार्थी की बात करें तो चंद्रमा के चौथे भाव में होने के कारण आज आपका मन अपेक छाकरित ज़्यादा चंचल रह सकता है पढ़ाई से आपका ध्यान भटक सकता है तो आपको अपने पढ़ाई पढ़ी मन लगाना चाहिए सफलता इसी से मिलेगी स्वास्त की बात करें स्वास्त के दिश्टी से आज किन आपके ये सामानने रहने वाला है किनी किनी जातकों को गैस से समद्धे समस्या रह सकती है तो अपने खान पान का ध्यान जबर रखें प्रेम समंध की बात करें तो आज के लिए प्रेम समंधों में थोरी खटास उत्पन हो सकती है जीवन साथी के साथ कुछ मदभेद उबर कर सामने आ सकते हैं तो मदभेदों से बिल्कुल बचें आपको अपने प्रेम समंधों के परतिस हजेत रहना चाहिए हो सकता आपका जीवन साथी आपके लिए प्रियाप समय ना निकाल पाए तो उन्हीं समझने का भी प्रियास करें आज किन जो ये जो से बनी वीचीए खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आठ पच कर बावन मेर तक इस समय में कोभी नया काड़ी आरम करेंगे उसमें आपको और सफलताथ लग सकती है दिसासूल आज पूरुदिसा में पूरुदिसा में किसी भी खास प्रियोजन से यात आरम ना करें यहाँ आपको नुक्सान हो सकता है सुब खादे आज इसा कुछ नहीं है क्या सोम वार है लेकिन दरपन देखकर यात आरम करेंगे तो आपके काड़ी आज बनेंगे तुम दोई यह तो था आज का संपूर्ण रासी फल कलके संपूर्ण रासी फल के लिए जोड़े रहे हैं धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहे हैं धर्मसिक्षा जै मत अदिव